Hello students, आज की इस वीडियो में में लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए competition exams में पुछे जाने वाला एक महत्वपून numerical तो example कुछ इस तरह से है निम्न परिपत में कुल सक्तिवे ग्याद कीजिए इसमें दो लेंप है L1 और L2 फर्स लेंप है 100 वाट का, दूसरा लेंप है 200 वाट का तो इस परिपत का कुल सक्तिवे ग्याद करना है जनरली स्टुडेंट की अगरते हैं दोनों लेंपों की कुल वाटेज को 8 कर देते हैं जिससे इसका आंसर प्राप्त होता है 300 वाट जो की इस कुशन का गलत आंसर होगा तो चलिए देखते हैं अपन इसको सही तरीके से कैसे अटेम करेंगे तो फर्स अपन फाइंड आउट करेंगे लेंप L1 का पर्तिरोध तो जैसा कि स्टूडेंस आपको पता है पर्तिरोध किसी भी लेंप का पर्तिरोध ग्याद करने के लिए अपन फोर्मुला लगाते हैं आर बराबर V स्कॉयर वट्टे P तो इससे अपने पास लेंप L1 का पर्तिरोध आर वन बराबर 220 का स्कॉयर वट्टे 100 इस एकल टू चार सो चोई ऐसी हो ठीक इसी पर्कार लेंप L2 का पर्तिरोध आएगा अपने पास आर टू बराबर 220 का स्कॉयर वट्टे 200 इस एकल टू 242 ओम इस पर्कार से इस परिपत का इस दिये गई परिपत का कुल पर्तिरोध होगा चार सो चोर्यासी प्लस 242 बराबर 726 ओम नेक्स्ट अपन अब फाइंड आउट करेंगे इस परिपत की कुल धारा तो परिपत की कुल धारा के लिए आई बराबर V बटा R जैसा कि ओम का नियम अपन को बताता है आई बराबर V बटे R तो R यहाँ पे अपन R टोटल रखेंगे तो आई बराबर V V की वेल्यू पुट करेंगे 220 वोल्ट और R टोटल जो की अपने पास प्राब्त हुआ 726 तो इस परिपत की कुल धारा है वो मिलेगे अपन को 0.303 एमपियर इस परिपत से अपन कह सकते हैं कि परिपत की कुल विदुसक्तिवे जो होगी पी बराबर I²R किसी भी परिपत में विदुसक्तिवे अपन गयाद करते हैं पी बराबर I²R से तो I की वेल्यू पुट करेंगे अपन 0.303 का होली स्कुएर और R की वेल्यू पुट करेंगे अपन 726 इस परिकार से अपन को इस परिपत की कुल विदुसक्तिवे प्राप्त होगी 66.66 Watt जो की लगभग इक्वल है 67 Watt ओके थैंक यू